कर लिजे वहां पे सब्सक्राइब का बटन होगा उसको प्रेस कर दीजे और उसके बाजु में एक बेल आइकन एक घंटी होगा उसको दबा दीजे प्रेस कर दीजे ताकि हमारी जो भी वीडियो अपलोड हो आपको आसनी से मिल जाए फ्रेंट बहुत सरे फ्रेंट्स ने मु इस्टाल करने के लिए एंजल ब्लोकिंग के सौ्प्ट्वेयर को लैप्टॉप करते हैं इस टॉपिक प्लोगों को बताने वाला हूँ फैंस लिसे पहले कई वीडियु मेंने आप उसे चानीकल का सिसिरीज चांड किया है जिस में आप लोगों को complete technical analysis का course मिलने वाला है ऐसे ही मैं आप लोगों को fundamental का complete course देने वाला हूँ option future का complete course देने वाला हूँ basics of stock market का अल्रेडी मैंने almost complete course दे दिया है अगर आप लोगों ने वीडियो को नहीं देखा हो तो description box में उसका link प्रोवाइड कर दिया है उस वीडियो को वहाँ से जाके देख लिजिए और फ्रेंस इस चैनल को subscribe कर लिजिए ताकि हमारी जो भी आगे वीडियो आए आपको आसानी से मिल जाए और उसके बाजों एक bell icon होगा उसको भी प्रेस कर दिजिए ताकि हमारी वीडियो आपको जैसे ही upload हो दिख जाए तो friends आई हम देखते हैं कि Angel Broking के software को laptop में कैसे install करेंगे और कैसे उसको use करेंगे तो friends अगर Angel Broking के Angel Broking Mobile App के बारे मैंने बहुं सार वीडियो बनाया है मैंने दो तीन वीडियो दिया है कि Angel Broking Mobile App को कैसे यूज करते हैं ट्रेडिंग कैसे करते हैं लाइव मार्केट मैंने ट्रेडिंग करके दिखाया है उसमें stop loss टार्गेट एससब करके दिखाया है अगर आप लोगों वह वीडियो नहीं देखा हो तो उसका लिंक मैंने description box में ट्रेट का है वह वीडियो आप देखें गें तो फेंस आईए हम देखते हैं कि स्प्रीट पो को आप डाउनलोड कैसे करेंगे और इंस्टॉल कैसे करेंगे सबसे पहले आपको एंजल इंगर वोकिंग करना है तो एंजल वोकिंग टाइप करने के बाद आपको वहां पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहां पर देखेंगे तो दो एंजल वोकिंग ओप्षन आजे कि जो फर्स्ट आएगा और उसके बाद नीचे देखेंगे यहां पर www.angelbroking.com तो हमको यहां पर यह जो है आएड वाला है यहां पर आएड आते हैं इसके बाद सबसे नीचे यहां हमको इस पर क्लिक करना है यहां पर क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यह जो विंडो ओपन होगा यहां पर आपको जाना है टूल और रिसर्च पर तूल और रिसर्च के यहा स्क्रिंग प्र्वाइब स्क्रिंग करना है तो निचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक प्रवाइड कर दिया है उस लिंक के तूँ आप Demet Account open कर सकते हैं और उसका screenshot हमें भेज दीजिए Demet Account open करना एक बाद ताकि हम आपको future में support कर सके जो भी हमारे थूँचर हो सकेगा हम आपको support provide करेंगे तो friend Demet Account open करने के बाद इसको screenshot या details या फिर whatsapp पे हमें हाई करना ना भूले क्योंकि हमारी services आपके लिए free रहेंगी तो आपको वो benefit मिल जाएगा तो friends हम देखते हैं इसको download पे click करेंगे download पे click करने के बाद यहाँ पे download करने के लिए option आईगा कहाँ पे आपको download करना है हम को यहाँ पी क्या करना है कोई एक disk यहाँ पे select कर ले रहा है एक दूसरी जगह पे download करें दूसरे folder में इसको download कर लेते हैं तो हमने यह save कर दिया अब यह download हो जाएगा कुछ ज्यादा बड़ा file नहीं है 1.1KB का यह file है यह download हो गया इसको हमको क्या करना है friends यहाँ पे नीचे जैसे ही है रन पे click करेंगे friends यहाँ देखिए दो option आएगा I accept and I do not accept तो आपको क्या करना है I accept पे click करना है और next पे जाना है यहाँ पे आपको next पे click करना है ओके यहाँ पे आता है additional icon आप create desktop icon यहाँ पे आपको click कर देना है ताकि आपका जो desktop पे आइकोन है और next करेंगे इसको minimize कर लेते हैं यहाँ पीए software install हो रहा है तो friends यह अभी install हो गया अभी यहाँ पे देखिए please enter your client code आपको यहाँ पे client code इंटर करने के लिए बोल रहा है तो next आपको क्या करना है आपका client code यहाँ पे इंटर करना है और उसके बाद login पे click करना है अभी यह आपका install हो गया laptop में यहाँ पे देखेंगे तो laptop में यहाँ पे इसका icon भी आ गया तो अभी यह आपको क्या client code डालने को आपको इंटर करना है तो friends इस तरह से login पे click करके आप login कर सकते हैं आपको इसके next process में आपको आपका client ID आपको client ID और इसके बाद आपको आपका password इंटर करना है और login कर देना है तो login हो जाएगा तो friends इस process को होने के लिए कभी कुछ थवा time लगता है इंटरनेट का तोड़ा से issue हो सकता है या फिर software का issue हो सकता है तो इस तरह से आप इसको install कर सकते हैं और इस software को huge कैसे करना है या आपको live market में trading कैसे करना है buy sell कैसे करना है stop log कैसे लगाना है टारिर कैसे लगाना है इसके बारे मैं next video में आप लोगों को video बनाऊगा जिससे आप लोगों को यह बता चलेगा इसमें buy sell या फिर trading कैसे कर सकते है तो friends इस वीडियो को अगर आप लोगों इस वीडियो से आपको जनकारी मिली हूँ कि software को कैसे install करते हैं और क्या क्या प्रोसेस होता है तो इस वीडियो को like जरूर करें अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो friends इस चनल को सब्सक्राइब करें न भूलें क्योंकि अभी जो नेट्स वीडियो आएगा उस वीडियो में बताने वाला हूँ अपनों को कि इस software को यूज कैसे कर सकते है ओके friends थैंक्यू